हाई दिस इस शान अगरवाल आई वेलकम यौल टू धमेंती बच्चे चैनल आई होप तोसी सारे ने मेरी पुरानी वीडियो जुरूर देखी होगी जिसचा अपने ट्रेडिंग अकाउंट दे बारे पड़ेया सिगा कि ट्रेडिंग अकाउंट की हुंद है तेहो अकाउंट आपा क्यों बनाने है तांकि आपनु ग्रॉस प्रॉफिट अंड लॉस दा पता लग जे तेह आपने किता सिगा कुछ निमेरिकल किते सिगे किस दे बेज दे उपर कॉस्ट ऑफ गूट सोल दे उपर अज आपना नेक्स टॉपिक है प्रॉफिट अंड लॉस अकाउंट एं अंसर लिखने है तुसी वीडिäओनों पॉस करने है तब परहला अंसर लिखने है तुसी कमेंट चैस्ट फिर अन्यू इंड डिटान कुछ लाने तांकित हैं वेटा लगए कि फोड़ा चान संही किनने गलत है चलो आज जा आप हम हुरो कर दे हैं फर्स्ट कोशेन है return inward appearing in trial balance are deducted from return inward थोर नो return inward था मतलब इन्हें पिछली वीडियो संजाया साइगा की हुंदा है return inward हुंदा है अगर आपने कोई goods बेची आने ते कोई customer आपनों goods वापिस कर दिन्दा यानिकी return inward inward मतलब business जे अंदर वापिस आया उन्हों पर return inward करने है की वापिस आया goods वापिस आई है आपके किस चो deduct करांगे हो sales अगर उरे return outward हुंदा ता प्रचेस चो minus कर दे बाकिये सारे अपने wrong option है next question अपना अंद है the access of credit side of trading account would indicate credit side हों दियर्ट डेविट side हों दियर मैं थुम्हों 108 एक ट्रेडिंग आपकर दे तो सो अगर अपनी right side ते जे यहे डेबिट साइट बढ़ी हो वे क्रेडिट ना नो ता अपानू गुरॉस लॉस पता लगद है ठीक है थरड कोश्षन rocketss & salaries appear in trial balance arsewn in wages and salary आपने देते हूं यह कहुशंच तापकिस साइट de ंडोट करांगे on the debit side of P&L account on the debit side of trading account on the credit side of P&L account on the credit side of trading account थन में दस्का सिगा debit side ते आप पा सारे expenses purchases वगरे note कर दें ते credit ते income ते sale note कर दें जिन्नल cash अपना आ रहे है cash in cash out ठीक है money अपने इदर out हो रही है क्योंकि expense हो रहे है debit credit side ते क्योंदा इन हो रहे है so wages and salary अपना किया है खर्चा so debit side ते होगा लेकिन होने थे अपन दोसे अप P&L account चाओगा यह ट्रेडिंग चाओगा यह मैं तो पिछली वीडियो चो दुसे असी है अपना होगा ट्रेडिंग accounts क्यों wages and salary यह हो direct expenses अपना अगर salary and wages लिख्या हूंदा ता फिर हो profit and loss account चाणदा आई होप थोड़े तो यह तिनों question attempt होगे होंगे होना जा अपना next topic स्टार्ट कर दें पीएंडल देखो profit and loss account क्यों होगे है इट शोज दा financial performance of the business अपा पूरे साल जो भी activities किती हैं जो भी income अपने किती है ते जो भी अपने खर्चे किते हैं उसारे अपा पीएंडल अकाउंट ची नोट कर दें ते पीएंडल अकाउंट तो पहला अपना अन्य ट्रेडिंग अकाउंट जिस्चों अपनों gross profit loss दा पता लाग दे ओहुँआप बैलेंस और लिख देया है देखो अपने को अपने को डेबिट साइड ते हुझा ग्रॉस प्रॉफिट ट्रेडिंग अकाउंट दिगाल गार रहे हैं मैं तो credit side अपने को निकल दान दा है gross loss ठीक है जो दो आपड़ ट्रांसफर करने है ता इना दी side है जो opposite होएं दिये gross profit transfer अपड़ किता है credit side of P&L account तो gross loss आपड़ किते है debit side of P&L account तो दोनों side आपस exchange होएं दिये जोदो आपड़ एक account तो दूसरे account कोई चीज़ अगर आपड़ शिफ्ट कर दे है रूल लेकिन उही रहुगा अगर P&L account दी वी credit side बढ़ी रहुगी ता आपनों की पता लगोगा net profit अगर अपनी debit side बढ़ी रहुगी ता आपनों की पता लग होगा net loss जिमी की उपर रूल सेगा लेकिन यह थे word आपा यूज करना है net उपर ट्रेडिंग अकाउंट जड़ा word सेगा वो सेगा gross gross मतलब हुँद है कि मोटा मोटा अपने को केड़ा profit आया जिस चो हजे सारे expenses ते सारी income हजे आपने एड नहीं कितिया ते net दा मतलब जिनने भी अपने फालतुदे खर्चे हैं ते फालतुदे इंकम जिननी भी हो रही है और सारा कुछ एड करना net ठीक है तो इस चापा हो एंड उस चापा हो सारी है एंटरिस रिकॉर्ड करांगे जो इंडरेक्ट हुन दिया ने इंडरेक्ट expenses जिनने भी हुन दे ने अपने बिजनस दे रिलेटिड हो सारा कुछ नोट करांगे एक्सपैंस साइड ही रहोगी डैबिट साइड ते इंकम साइड क्रेडिट साइड रहोगी सेल ऑफ गुड्स वगएर आपा सारी ट्रेडिंग अकाउंट शो कित्तिया सी किया परचेज भी परचेज ऑफ गुड्स भी अगर तुसी कोई सेल कर रहे हैं अपनी ओल्ड मेशनरी दि उसी पेंड़ अकाउंट देखोंगे क्योंकि ओ इंडरेक्ट इंकम है थोड़ी डिरेक्ट इंकम नहीं है क्योंकि थोटा जटा बिजनस कोई हो रहे है अगर थोड़ा बिजनस हुंदा मेशीन नों परचेज से स देने थो नूँ expenses दिते होंगे जी में की wages and salary अपने उपर question किता कि दसो केड़े account चाओगा उस तरह ही आपनो P&L account दे related expenses दिते होंगे जी में की लिखता होगा कि two depreciation है ता दसो केड़ी side ते होगा debit side of trading account debit side of P&L account balance sheet चाओगा ता किते होगा सो depreciation अपना किते होगा debit side of P&L account ए मैं जस थो नूँ एक understanding ली समझा रहे हैं तांकि थो नूँ next topic अच्छे तरीके नल समझावे सो तुसी एही गला याद रखनी है trading account चापानों पता लादा gross profit and loss ते profit and loss account दे थुरू आपनों पता लागदा है net profit and loss हुँ जड़ा आपा औरे net profit ते net loss कड़ांगे यहनों भी आपा कितना किते ट्रांसफर करांगे तांकि आपानों business दे final position पता लगए सो final position पता करन लगए अपा balance sheet बनाने है ते एहे जो balance हुँद है एहे अपा balance sheet दे विच ट्रांसफर कर दे है हुँ देखो balance sheet क्यी हुँद है balance sheet दा वैसे मैं थो नूँ एक वीडियो दुस्या सीगा key heads हुँद है liabilities उन दिया ते अपनी assets उन दिया है केड़ी केड़ी liabilities उन दिया केड़ी केड़ी asset उन दिया है अगर जो students ने हो वीडियो नहीं देखी ता playlist create किती हुई accounts नाम ते हो देविश थो नूँ asset and liability करके मेरी वीडियो भी मिल जुगी सो तुसी students ने हो वीडियो जुरूर देखनी है अगर नहीं देखी है गी जिस करके थो नुआज दा lecture समझ आजे हुँ देखो balance sheet अपनों की दास दिया है it shows the financial position of the business यह अपनों financial position दास दिया कि अपनी जड़ी business दी position है और good है या bad है position in the sense की healthy business चल रहे है या अपना unhealthy business है देखो balance sheet दे अपनी एक equation होंदी है जो कि थो ने याद रखनी है exams भी पुछी जान दी है assets equal to liabilities plus equity share capital जो अपनी asset है अपनी जो asset side है यानि की right side of balance sheet है ओहो left side of balance sheet यानि की liabilities side दे equal होनी चाहिए दिया है ताहिए अपनी balance sheet है हो सही मनी जाओगी अगर दोना दा balance आपस्ट match नहीं करदा यानि कि आपका कीते ना कीते उपड़े अकाउंट ची गलती किती है जिस करके अपनी जो balance sheet हो balance नहीं हो पा रही सो जो assets हो दे अंदर आपने fixed assets ते current assets पड़े आ सी ते liabilities दे अंदर आपने long term liabilities current liabilities ते capital पड़े आ सीगा आज आपा सब्तों पहला सिखांगे कि capital आपा की में कर दे है ते capital में तो नहीं दोस्या सीगा कि की होंदे है ओभी में तो नहीं अपनी सारा कुछ पुराने वीडियो चे दास चुके है capital हो होंदे है जोदो कोई honor अपने कारदा पैसा business लगांदे है for the business purpose लई और आपा capital कहा देने है एहे जो equation में तो नू उरे दसी है assets equal to liability plus equity share capital याद रखनी है क्योंकि इस दे related question आया है तो नू value दिती होगी liabilities दी ते equity share capital दी ता तुसी asset दसने की होंदे है ता तुसी एनना नू simply दोना नू plus करके asset दसा दे हो या फिर तो नू asset दी value दसी होगी liability दी value दसी हो equity share capital दसने ता तुसी asset minus liabilities करके equity share capital दी value कर सकते हो सो चलो देख दिया है is related numericals केड़े है calculation of closing capital closing capital आपकी में कर साथ दे है जो दो आपका business शुरू कर दे है मैं तो नू financial year दसी आ सीगा एक अप्रेल तो लेके कत्ती मार सकदा हुंदा है एक साल दा हुंदा है यह थी आप additional capital लिखांगे जो आपका एक अप्रेल नो अपने business लेके आया है प्लस interest on capital उस capital दे उपर जो आपकानो interest पैंदा हुआ होई आपका add करांगे प्लस profit अगर थोड़ा पूरे year च कोई profit होया है जैड़ा net profit उरे आपका प्रॉफिट लिखांगे net profit जो कि अपने P&L accounts बनाया सीगा अगर आपकानों थे net profit होया है ता आपका उरे add कर दांगे अगर आपकानों उरे net loss होया है ता आपका हो deduct कर दांगे माइनस drawings ड्राइंग्स अब मतलब की होंदा है अगर कोई owner अपने business चो परस्नल यूजली पैसा काड़ के ले जानता है ता आपका उन्हों drawings के दिने है ओहो आपका deduct कर दांगे अपने opening capital दे बिचो less interest on drawings अगर ओही drawings उपर interest पहर रहे है ओह भी आपका less कर दांगे सो basically formula थो ने की याद रखना है opening capital plus net profit minus net loss minus drawings is equal to closing capital closing capital मतलब अपने को year end दे विच किन्नी capital बची है जो अपने शुरूच invest किती सी हो हूँ देखो अगर capital additional हो रही है ता हो तुसी add करी जानी है दे विच अगर आपनो interest on capital आ रहे है ओह भी add करी आना है अगर आपनो interest on drawing आ है ता हो आपका less करी आना है क्योंकि आपा drawings less कर रहे है capital add कर रहे हैं so capital related interest होगा ओभी add होगा drawing less कर रहे है so drawing related interest होगा ता होभी deduct होगा so simple formula है बहुत opening capital plus net profit minus net loss minus drawings equal to closing capital इना दोना चो आपनों एक value होगी या ता profit होगा या loss होगा एन ही हो साथ कि दोनों चीज़ां आपनों गीवन होगा चलो अपा इसदे related आज question कर दे है calculate the missing items first question है beginning of the year अपनों येर दी शुरुवात च total asset दित्यों ये 85,000 अपनों liabilities दित्यां होई है 62,000 ता दोस्तों owner दी equity किन्नी होई owners equity, owners equity दा मतलब बंद है capital कि जड़ी owner दी capital है ओ किन्नी होई मैं थोनों equation दिखाई सेगी मैं थोनों किया से याद कर लो इसदे related question आंगे equation सी अपनी assets इक्वल टू liability plus equity share capital ठीक है अपनों देखो की चीज़ गिवन है अपनों asset गिवन है लिख लिए अपने 85,000 इस इक्वल टू liability अपनों गिवन है 62,000 plus equity share capital एक्विटी share capital किन्ना होगा 23,000 85,000 माइनस 62,000 इस इक्वल टू 23,000 अपने पहले दा अंसर किया है 23,000 next question देख देख दें next question है end of the year total asset इक्वल टू 1,10,000 total owners equity इक्वल टू 60,000 total liabilities दसो की निया ने very simple है उपर ले question मुंगो ही है आपनों उपर liabilities देती हो है यहांसी ओन्ना एक्विटी करनी सिगी निच्चे आपनों ओन्ना एक्विटी देती है total liabilities करनी है formula ही रहुगा अपना asset equal to liability plus equity share capital so asset आपनों किनी गिवन है 1,10,000 is equal to liabilities आपनों पता नी plus equity share capital 60,000 last किता आपने 1,10,000 चो 60,000 50,000 आपने कूल पहले question आपने कूल अंसर सी 23,000 के second आपने कूल किन आपने कूल 50,000 हुन देखो third part चैन्डा ने की पूछे है changes during year in honors equity की हुन during जो अपना year जड़ा चाल रहा सिगा ओधे विछ कुछ changes आई है की changes आई है देखो drawings 18,000 यानि की honor ने personally usually 18,000 प्या कड लिया आपनों total revenue हो या इक लग चत्तर है यार ते total expenses हो या इक लग चाली जार दस्सो investment बाए honor ता डूरिंग दा year जड़ी investment सी गी honor ने किनी दिख की ती की जड़ा honor सी गा और हो और additional capital किनी लेका है यानि कि आपनों एथे additional capital पुछा गया है और की में कड़ांगे सब तो पिलना आपनों opening प्लग अपनिंग कैपिटल ते closing capital दा पता होना चाहिए मैं तो नूँ फॉर्मला दस्या है देखो ओपनिंग कैपिटल ते closing capital आपका काड़ साकते है अडिशनल कैपिटल आपकाने find करनी है drawings आपकानों दित्या हुई है profit and loss है जो हो आपका revenue minus expense कटके काड़ साकते हैं सो अपने को सारे कुछ है गया है except additional capital नूँ छाटिके जो की questions पुछा होया है देखो सब तो बिला आपका की गड़ना है opening capital opening capital की है beginning of the year तो थो नूँ opening capital दा पता राग जुगा opening capital में तुम दुस्यासी जड़ा साल दे शुर्वाच अपने कोल पैसा होंदा नूँ आपका opening capital बोल दे हैं ओ किनी सी की 23,000 एक साइड ते लिख देरो opening capital किनी है अपने को 23,000 closing capital किनी है second part जाप अगड़ दिया है total asset 110,000 total equity honors equity total honors equity 60,000 total liability 50,000 so अपने को capital किनी है honors equity नूँ आपका capital किनी है 60,000 ठीक है हुन देखो formula बस थोड़ा बन गया 23,000 यानि की opening capital plus थोने हुन की कड़ना है profit profit आपके में कड़ांगे 1,75,000 minus 1,40,000 चो माइनस करांगे ता अपने कोल किना आगया है 35,000 यह अपने कोल किया गया है net profit plus करदांगे 35,000 उन ड्रोइंग्स भी अपनों गिवन है ड्रोइंग्स आपकी कर दोने है less drawings आपके less करदांगे किन्याने 18,000 investment by the owner एकड़ना अपने additional capital जो की plus कर दे हुनने है यह अपनों value इते पता नहीं last अपने कोल closing capital किनी है आद लिखाज में 60,000 यानिकि यह सारे जा सम करके आपने को लास्च 60,000 आना चाहिए हुन देखो किन्न आ रहे है 23,000 प्लस 35,000 इक्वल टू 58,000 फिफ्टी एट थाज़न चो अपना 18,000 माइनस करदांगे ता अपने कोल किन्न आ रहे गया 40,000 फिफ्टी थाज़न चाहिपा किन्ना एड करांगे कि अपने कोल क्लोजिंग कैपिटल जिनी है माउंट आजे यानिकि 60,000 आजे सो इट्स 20,000 हुन देखो अगर तुसी सम करोंगे किन्ना हुगा 60,000 आ हुगा अपने पूरा फॉर्मूला बन गया अगर कोई चीज आपनों नहीं गिवन इंट्रस्ट अन कैपिटल या इंट्रस्ट अन ड्राइंग ओनों आपनों लेंदी लोड नी हैगी जो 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 पुछया गी आपने ओधे नाल ही कोशन सौल परना है सो कंफ्यूज नहीं होना कि और इंट्रस्ट अन ड्राइंग नी हैगा और इंट्रस्ट अन कैपिटल ने आपनों गिवन हैगा ताहुआ आप अपने गरिये नहीं जड़ा बेसिक फॉर्मूला है ओक है opening capital minus drawing plus net profit या फिर minus net loss is equal to closing capital interest on drawing ते interest on capital यह सब additional part है अगर given है तहां ही लिखना है I hope थो नुए कोशिन समझ आ गया होगा उना आपा इस जे related कुछ questions करांगे जिननल थो नुए की over clarity होजे closing capital is related so अपना first question की है the opening capital of the company is 10,000 if P earns profit of 2,000 in the first year then its closing capital will be अपनो की दिता होया है opening capital ठीक है P earns a profit of 2,000 profit earn की दोने profit दिता होया है in the first year then its closing capital will be अपने closing capital करनी है so closing capital अपनी ही निकले होगी on first January are 6,000 and 31st January rupees 7,500 if withdrawal by the owner during the January are rupees 1,000 then the net income of the January is हुँ देखो इनने अपनो की है की opening asset अपने कोल किनी है 6,000 opening asset क्यों first January दिख्या गया ठीक है अगर पहली थरीक अपनो कुशन चीवन होगा की first date नो any amount है ते month दे अंड चीवन आउंट है so automatically जो first date होगी वह ओपनिंग हो जोगी ते last date अपनी closing हो जोगी ते last अपनो की क्लोजिंग किन न है यह ओपनिंग अपने कोल closing किन न है assets 7,500 withdrawal by the owner during the January is drawings किन न ही है 1,000 then net income of the January is net income किननी होई हुन देखो तूसी 6 है यार चो एक है यार माइनस करता किनना रह गया 5,000 ठीक है उन 5,000 चापा किनना add करी है कि ओ 75,000 बन जे 25,000 so profit यानि कि income होनूं किननी होई है 25,000 और answer is B I hope थोनू समझ लग गया होगा देखो मैं दुम दुम दूसरा से कहा पहला फॉर्मूला रॉइट का लो बहुत इजी वे आ है तुसी इस वे नाल कोई भी question solve कर सा दे हो बस थोनू फॉर्मूला दमाग छोना चाहीद है next question देख देख दे है the liabilities of a firm are Rs.6,000 and the capital of the proprietor is 4,000 the total assets are थोनू equation याद हो गया होप asset equal to liability plus capital asset अपनों किन्नी given है given है नहीं यागी A लिखता liabilities अपनों किन्नी given है 6,000 capital 4,000 so asset अपने को किन्नी यागी 10,000 तो अंदस्या सी ना right side ते left side दोनों आपस मैच होनी चाहीद है liabilities plus asset liabilities and asset side अपनी मैच होनी चाहीद है so it's C answer next question किया F's capital on the 1st January 2002 is Rs. 45,000 opening capital अपना लिख लिए 45,000 interest on the drawing is Rs. 5,000 interest on the drawing किन्न है या अपना की कर दूनी है less 5,000 brackets लिख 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 ला मैंने less वाली आइटम interest on capital 2,000 ये add करांगे drawings are Rs. 14,000 ये भी आपकी करांगे less profit of the year किन्न है profit 15,000 add करांगे अगर loss लिख कर दे his capital on the 31st अधिको month दी लास दी थो नू दित्ती हूँ ये डेट 31st अगी यानिके closing capital करना है वेल्यू लिखन दे नानना थो डिकोल थोड़ा फॉर्मूला भी बन गया 45,000 minus 5000 plus 2000 minus 14,000 plus 15,000 is equal to calculate करो 45,000 minus 5,000 40,000 plus 2042,000 minus 14,000 plus 15,000 यानिकी net effect किना गया plus 1000 दा so 42,000 plus 1000 is equal to 43,000 सी अंसर है calculation हुमेशा easy when I'll solve करो 45 to 5000 minus किता 40 आ गया 42 एड किते बहुत इजी है 42,000 आ गया कई बर बंदनों सोचना भेहन दा है कि 42,000 चो 14,000 minus करांगे किया गया सो निच्चे रकमनाल आपने उन्हों net effect बनालया plus 1000 दा so it's easy 43,000 एनल थोड़ा time save होगा exam दे बिच अगर तुसी इस बेनल कल्कुलेशन करते अपना फिफ्थ कोशन किया है at the beginning of an accounting year a club has assets worth Rs. 19,000 liabilities Rs. 5,000 and 18,000 as a debit balance of income and expenditure account the opening capital is उन्थ उसी सोच रहे होंगे कि debit balance of income and expenditure दा मतलब की है income and expenditure account ही अपना P&L account हुँद है क्योंकि आप उच सारे expenses ते सारी अपना income note कर दे हैं जिननल अपनो net profit and net loss पता लग दे so debit balance of income and expenditure दा मतलब बुरे होया कि जो अपनी debit side सीगी P&L दी ओ बड़ी सीगी as compared to credit side so मैं तो नहीं दोस्या से अगर debit side बड़ी होवे तो आपने को net loss निकल दा है क्योंकि expensive side बड़ी है income दे ना लो so आपने को net loss पता लग दा है कि किन न है so 1800 जो आपनों given है ही net loss है ठीक है हुँ देखो यह आपका किते use करने है सबतों बेल आपका formula लिख लांगे हो ही asset equal to liability plus capital तो उसी चीज़ते आ रखने है जड़ी आप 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 आपिटल लिख दे हैं एहे closing capital हुं दिए है जो आपा सारी calculation तो बाद लिख दे हैं 19,000-5,000 is equal to 14,000 बट यही अपने कौल की है closing capital अपने करना की है opening capital formula थो नुमें basic formula की दस्या सीगा opening capital plus additional capital plus profit minus loss minus drawing is equal to closing capital हुं देखो आपाँ उल्टा चल लाना है क्यों क्योंकि अपनों closing capital गीवन है आपने opening तक पहुंचना है सो जेडिया चीज़ा आपने closing कारते वक्त plus कित्यां से माइनस हो या निया जो आपने minus कित्यां सी ओह प्लस हो जा निया closing capital की नहीं है 14,000 ठीक है करना की अपने opening capital गीवन अपनों सिर्फ की है loss लॉस आपा औरे की कर दिया है लेस जो आपने closing capital कर दोंद है सो अपने कोल closing capital ता ओल्रेडी गिवन है यानि कि इदे विच डिड़ आपना लॉस है ओ आपने डिड़क्ट किता है ओपनी कर दन नहीं आपने लॉस नो दुबारा तो एड कर दांगे अपने कोल opening capital की नहीं आगी 15,800 और अंसर केड़ा अपना बी और नेक्स्ट कोशिन इस इफ इंकम इस रूपी 16,000 डेफिशिट डेप्टी तु कैपिटल फंड इस रूपीज 4300 एक्सपैंडिचर इस हुँ देखो आपनों की कुछ गिवन है इंकम गिवन है 16,000 डेफिशिट डेप्टी तु कैपिटल फंड इस रूपीज 4300 एदा मतलब ही है कि जो लॉस ही हो आपने कैपिटल फंड चो डेबइट किता है उस तहां आपने पोल कोई यूज नहीं की आपने कि डेबट किता कि नहीं किता जस्त अपब वेगवन है कुछ ओ लॉस डेफिशिट तो याद रुखनएं लॉस जड़ सी गर आ है वह आप से इजी कोशिन है, income minus expenditure is equal to profit होंदे है, ठीक है, क्यों income जादा होंदी है, expenditure minus income is equal to loss होंदे है, क्योंकि अपने कोल अगर expenditure जादा होएं, income ना लो था, loss होंदे है, उन अपने को की कुछ given है, loss given है, इनकम गीवन है, expenditure आपा कर लाँगे, बहुत ही, expenditure आपनों गीवन नियागा, income आपनों गीवन है, 16,000 is equal to loss आपनों किना गीवन है, 4300, हुन देखो, expenditure एदर रहागया, 4300 दे भीच, 16,000 अपने एड करता है, क्योंकि ओधर जागे, एक प्लस होंदा माइनस, expenditure किना आगया, 20,300, So, answer is B, I hope थो नों समझ लागया होगा, बहुत ही, simple questions लिगा, बस और ही, language दा फरक पेंदे, deficit ता मतलब क्यों दा कटना है, यानि कि ये loss है, बस उसी यह चीज याद रखनी है, अबर next question is, opening capital rupees 20,000, closing capital rupees 10,000, profit during the year rupees 5,000, additional capital introduced 1000, drawings will be, 20,000, बहुत easy question है, तुसी पर लेनों solve करने कोशिश करने है, pause करके video, opening given है, 20,000, closing upon given है, 10,000, ठीक है, profit during the year, 5,000, additional capital भी अपा की गर्दने है, प्लस कर देने है, 20,000, plus 5,000, 25,000, plus 1,000, 26,000, ठीक है, 26,000, चौपा किनना minus करिए, कि अपने call, closing जिननी value आजे, यानि कि 16,000, और answer is A, देखो, मैं तुसे बहुत easy questions है, exams भी तुनों इसी type दे आने हैं, बस formula याद होना चाहिए, है, next question is, opening capital रुपीज 10,000, closing capital 21,000, drawing रुपीज 2,000, additional capital introduced रुपीज 10,000, profit during the year, विल भी, या भी बहुत easy है, फिर आप आउम ही लिखांगे, opening 10,000 गिवन है, closing 21,000, जो अपना target है, drawings less on year, 2,000, additional capital अपनी add उन्दी है, जो कि अपनी 10,000, profit अपना क्यों दोंदा है, add उन्दा है, जो कि अपनू पता नहीं, 10,000, minus 2,000, यानि कि 8,000, plus 10,000, 18,000, यह अपना किना बन गया, 18,000, उन 18,000 चापा की ऐसा add करी है, कि अपने कोल 21,000 बन जे, so, 3,000 add करके अपने कोल किन्य वेल्य बनूँगी, 21,000, और अबर अंसर इस, ए, यह भी बहुत easy question से गा, I hope थो नूँ मेरा आज दा लेक्टर समझ लग गया होगा, अगर फिर भी किसे नूँ कोई problem आ रही है, ता तुसी मेनूं comment box दा सकते हो, या फिर तुसी मेनूं message कर सकते हो, मैं थो डर next video, which over doubt clear करन दी कोशिश करूँगा, thank you.